हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गाठियावाड़ी की रेसिपी कुछ अलग मसालों के साथ। बहुत ही ज़्यादा चटपटा और crispy लगता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। छोटी मोटी भूख के लिए आप बनाकर तैयार कर सकते हैं, बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए एक कप बेसन लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे फेंट लेंगे। तो दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना है कि पानी को एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। हम लोग बनाते हैं तो पहले फेंट सारे मसालों को डालकर उसके बाद हम लोग फेंटते हैं, पर इसमें पहले हम बेसन को फेंट लेंगे। इतना अच्छे से फेंटेंगे पाँच से छः मिनट के लिए ताकि बेसन हल्का हो जाए और इसका कलर लाइट हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसका कलर लाइट हो गया है और बेसन भी हल्का हो गया है। तो चलिए दोस्तों, इसमें डाल देते हैं एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे और दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे और थोड़ी सी धनिया की पत्ती और एक आलू को हमने छील करके धो करके कद्दूकस कर कर इसका पानी अच्छे से निचोड़ दिया था, उसके बाद इसमें डाला है और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से, देख सकते हैं। और एक मिक्सी जार में एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक चम्मच सौंफ डालेंगे, एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे बिल्कुल इस तरीके से। आप चाहे तो इसे कूट कर भी ले सकते हैं। तो चलिए इसे हम डाल देते हैं। यही खास मसाला है दोस्तों, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार और इन्हें मिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच गरम तेल डालेंगे। गरम तेल डालने से क्या होगा दोस्तों, हमारे जो ये बड़े बनेंगे ना बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनेंगे। और जिस तेल से हमें फ्राई करना है ना उसी तेल में से हम इसमें दो बड़े चम्मच डाल देंगे। और इसमें डालेंगे आधा से थोड़ा सा कम इसमें मीठा सोडा डालेंगे, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम, और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं मीठा सोडा डालते हैं ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफी हो गया। अगर आपका बड़ा चम्मच हो तो दोस्तों एक चौथाई चम्मच डालिएगा, पर मेरा छोटा चम्मच था तो हमने आधा चम्मच से कम डाला था। तो देखिए बिल्कुल तैयार है बड़े तलने के लिए। तो चलिए तेल हमारा गर्म है तो शुरू में हाई फ्लेम करेंगे ताकि बड़े तलकर ऊपर आ जाएँ। उसके बाद फ्लेम को लो और मीडियम के बीच में कर देंगे। इस तरीके से बड़े अच्छे से कलर आएँगे इसमें और ये ऊपर से crispy भी हो जाएँगे। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया बड़े फूल गए हैं। तो चलिए एक एक करके इसे हम पलट लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, और उलटते पलटते हुए अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। तो हमारे बड़े फ्राई हो चुके हैं, इसे निकाल लेते हैं और आपको सर्व करके दिखाएंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा वड़ा बनकर तैयार हो गया है। देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है और खाने में तो पूछिए मत दोस्तों, बहुत ही लाजवाब लग रहा था। तो आप इसे अपने मनपसंद चटनी या चाय के साथ खाइए। इसे ऐसे भी खाएंगे तो भी बहुत ही ज़्यादा मस्त लगेंगे, स्वादिष्ट लगेंगे। तो एंजॉय करिए दोस्तों, धन्यवाद।